कई छोटे-छोटे कणों का द्रव्यमान केंद्र आरसीएम, जैसे पहले भी हमने पढ़ा, एक्स अक्ष, वाई अक्ष, M one, M two, M three कई पार्टिकल हों, तो इन सभी पार्टिकलों का centre RCM, centre of mass का स्थिति vector RCM M one R one plus M two R two plus M three R three and so on upon M one plus M two plus M three and up to N. जितने भी पार्टिकल हैं सभी पार्टिकलों के द्रव्यमानों का योग, और यहाँ है एम आर का योग, द्रव्यमान और उनके स्थिति वेक्टर की गुणा बटे एम। एक तरह से एम एम कैंसिल हो जाएगा, एक तरह से आर बच गया। तो सभी कणों का इस तरीके से निकाला जाता है सेंटर ऑफ मास। इसको हमने ऐसे लिख दिया, sigma I equal to one to N M I R I upon sigma I equal to N M I. अगर एन पार्टिकल हो, I equal to one to N मतलब one two three four five up to N, इन सभी का जोड़। तो एक तरह से एम आर बटे एम समझ लीजिए, आर बच गया। लेकिन अगर दृढ़ पिंड हो, दृढ़ पिंड जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा कि किन्हीं दो कणों के मध्य कोई विस्थापन न हो बल लगाने पर, तो इसका जो स्थिति वेक्टर है आरसीएम, वो चूंकि रेगुलर स्ट्रक्चर होती है, एक क्रमबद्ध संरचना होती है, तो इसलिए सिस्टेमेटिक है चूंकि, तो इंटीग्रेशन कर दिया जाता है। ये नॉन सिस्टेमेटिक है, एक पार्टिकल कहीं है, एक कहीं है, एक कहीं है। लेकिन अगर सिस्टेमेटिक हो, हर निश्चित डिस्टेंस पर पार्टिकल हो, सिस्टेमेटिक होने से इंटीग्रेशन करके योग निकालेंगे। और देखो integration R D M upon integration D M, यहां हमने डी एम मास, चूंकि वहां दूरी बढ़ने के साथ साथ मास समान हिसाब से बढ़ता है, जैसे ये छड़ है, यहाँ एक एल लंबाई की छड़ है और इसमें कहीं से भी, चाहे यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहीं कहीं से भी अगर dx लंबाई ले ली जाए तो उसका मास dm ही होगा। नियमित संरचना है ना, तो dx लंबाई में मास dm ही होगा, चाहे यहाँ से छोटा सा dx लंबाई ले लें, यहाँ छोटी सी dx लंबाई ले लें, तो डिस्टेंस के साथ साथ मास सिस्टमेटिक है, क्रमबद्ध है। तो इसलिए यहाँ integration R D M upon integration D M और आर डी एम मतलब डी एम मास होगा, आर स्थिति वेक्टर होगा, और कहाँ से कहाँ तक होगा ये मास का जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो आर सी एम अगर सेंटर ऑफ मास का स्थिति वेक्टर है, जैसे ये आर सी एम है, इन सभी के सेंटर ऑफ मास का स्थिति वेक्टर ये है आर सी एम, तो इसका एक घटक एक्स अक्ष की दिशा में होगा, एक फैक्टर वाई अक्ष की दिशा में होगा और एक फैक्टर जेड अक्ष की दिशा में होगा। तो R C M is equal to X वाला, वाई वाला, जेड वाला, इन सब के योग के बराबर होगा। जैसे सामान्य एक वेक्टर लिख देते हैं तो यहाँ लिखा जाएगा R C M is equal to X C M I plus Y C M J plus Z C M K. X C M मतलब आई, एक्स अक्ष की दिशा में आर सी एम का जो घटक है, फैक्टर है, वो एक्स सी एम है। मान कह लीजिए कि आर सी एम का एक्स अक्ष की दिशा में मान एक्स सी एम है, वाई अक्ष की दिशा में वाई सी एम है, जेड अक्ष की दिशा में जेड सी एम है, क्योंकि के यूनिट वेक्टर के मतलब जेड अक्ष। तो अब यहाँ एक्स सी एम का मान अगर निकालना चाहें तो X D M upon integration D M, Y D M upon integration D M, Z C M Z D M upon integration D M. तो ऐसे करके दृढ़ पिंड का सेंटर ऑफ मास निकाला जाता है। एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, छड़ का द्रव्यमान के दृढ़ पिंड से बनी छड़ का। तो जैसे दृढ़ पिंड से बनी हुई ये एक छड़ है, इसमें टोटल लंबाई एल हमने मान ली इसकी, टोटल मास एम मान लिया, तो एल लंबाई का मास एम है, एकांक का मास एम बटे एल है, और dx लंबाई इसमें कहीं भी ले लें तो dx लंबाई का होगा इंटू dx। dx लंबाई का मास को हम dm कह रहे हैं, ये dm हो गया हमारा। तो जैसे पहले भी देखा RCM integration RDM upon integration dm, चूंकि यहाँ छड़ है, लंबाई की छड़ है, इसका मतलब है कि लंबाई ज़्यादा है, इसकी मोटाई, ऊंचाई, चौड़ाई ये बहुत कम है। यानी इस छड़ का मतलब होगा कि इसमें लंबाई काउंट होगी, इसका चौड़ाई, मोटाई आदि काउंट नहीं होगी, इसको नेग्लिजिबल कर लिया इसके मुकाबले में। तो एक्स अक्ष की दिशा में हमने छड़ रख दी तो वाई और जेड शून्य हो गए, केवल एक्स अक्ष वाला बच गया। तो इसमें हम ये, ये सूत्र लगाएंगे, मतलब आरसीएम का मतलब होगा एक्ससीएम, क्योंकि वाई और जेड नहीं रहे, वाई और जेड नहीं रहे तो RCM is equal to XCM into I cap. केवल एक्स अक्ष की दिशा में ही हो गया, एक्स अक्ष की दिशा में छड़ है, क्योंकि छड़ लंबाई की है। अगर ये चादर होती तो फिर एक्स में भी आता और वाई में भी आता। गुटका होता, घना घन घनाभ की तरह का होता तो एक्स में भी आता, वाई में भी आता, जेड में भी आता। तो अगर केवल छड़ है तो ये लंबाई में हो गई, एक्स अक्ष की दिशा में हो गई, dx लंबाई का मास dm हो गया, और यहां से ये x दूरी से शुरू हुआ, जो हमने dm मास लिया वो x दूरी से शुरू किया, x के बाद dx लंबाई में मास dm है, तो आर एक्स सी एम हो गया। आरसीएम मतलब XCM एक तरह से, integration X D M upon D M, और एक्स डी एम मतलब जीरो टू एल, क्योंकि टोटल लंबाई का हमें निकालना है, छड़ की टोटल लंबाई एल है। dm की जगह जैसे यहां निकाल कर दिखाया m upon L d x, m upon L d x, ये dm की जगह हमने लिख दिया। तो m upon L ये बाहर आ गया, m cancel हो गया, वन अपॉन एल अंदर बच गया x d x, x d x, और x dx का एक्स स्क्वायर बटे दो आएगा, और एक्स स्क्वायर बटे दो में पहले एल स्क्वायर बटे जीरो, दो माइनस जीरो, तो एल स्क्वायर बटे दो आ गया। इंटीग्रेशन करना, ये सब तो आना ही चाहिए। तो बस दृढ़ पिंड से बनी छड़ में केवल ये अंतर हुआ कि हम उसको इस सूत्र का इस्तेमाल करेंगे, integration R D M upon integration D M, और आरसीएम का मतलब होगा X C M I plus Y C M J plus Z C M K. और अगर आरसीएम का मान निकालना पड़े तो आरसीएम का मान होगा एक्स सी एम का स्क्वायर, वाई सी एम का स्क्वायर, जेड सी एम का स्क्वायर। जिससे वेक्टर का मान निकालते हैं, दिशा दिशा के हिसाब से निकालनी पड़ेगी। तो अगर एग्जाम में दृढ़ पिंड से बनी छड़ का द्रव्यमान केंद्र ज्ञात कीजिए ये आता है, तो सिंपली ऐसे कहकर एल लंबाई की छड़, total mass M, D x लंबाई पर एक छोटी सी लंबाई डी एक्स हमने ली और उसका मास मान लीजिए डी एम है, और फिर ऐसे करके ये डी एक्स लंबाई का मास निकालेंगे और R C M is equal to ये पहले फॉर्मूला लिखेंगे, क्योंकि एक्स अक्ष की दिशा में है इसलिए R Y C M Z C M zero हो जाएंगे, तो R C M is equal to X C M I, ये जीरो हो गया। ये बात यहाँ कहनी पड़ेगी और इसका मान सीधे आ जाएगा यहाँ से। बस ये मैथमेटिकल पोर्शन है, तो अच्छी तरीके से तैयार करें।